Hello everyone, welcome to M M academy. मैं हूं शशांक लखेरा और आज हम डिस्कस करने वाले हैं 5 अप्रैल के current affairs. तो हम जो है अपना वीडियो शुरू करते हैं और अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, SSC, Banking और सभी एग्ज़ाम्स के लिए जो है ये current affairs बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके पहले just go to Google Play Store, download M M academy app. आपको क्या करना है, एम एम अकेडमी आपको डाउनलोड करना है। आप यहाँ पे साइन अप कर सकते हो। यहाँ पे आप दो वीडियोस लेक्चर देख पाओगे जो डेमो लेक्चर होंगे। फिर आपको प्रोफाइल में जाना है, प्लान को परचेज करना है, कोर्सेज को एंजॉय करना है। आप यहाँ पे पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। पीडीएफ के थ्रू आप प्रॉपर रिवीजन कर पाओगे। आपको कोई भी डाउट आता है, आप मुझसे जुड़ना चाहते हो फेसबुक और इंस्टाग्राम के थ्रू आप यहाँ पे मुझसे ज्वाइन हो सकते हो। सबसे पहला प्रश्न है, नेशनल होममेड हैंडमेड जो डे है ये किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? तो ये किस दिन जो है ऑब्जर्व किया जाता है ये हमको बताना है। तो ये बेसिकली जो है ये तीन अप्रैल, तीन अप्रैल को जो है ऑब्जर्व किया जाता है। जो फर्स्ट सैटरडे होता है ना, जो फर्स्ट सैटरडे होता है उस दिन जो है इसको ऑब्जर्व किया जाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब हैंडमेड का मीन्स जो वर्क हैंडमेड से होता है, ठीक है, चॉकलेट्स बनती हैं, बेकरीज आइटम बनते हैं, तो उनके लिए जो है ये दिन यहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस दिन जो है ईस्टर सेलिब्रेट किया जाता है? ईस्टर जो है आपको हर साल संडे को ही देखने को मिलेगा, तो संडे को ही सेलिब्रेट किया जाता है। और बेसिकली गुड फ्राइडे जो है ना, गुड फ्राइडे जो है इसको फ्राइडे को सेलिब्रेट किया जाता है। मीन्स गुड फ्राइडे का मतलब ये नहीं है कि बेसिकली फ्राइडे रहता है उस दिन। uh, उस दिन जो है जो जीसस क्राइस्ट थे उनको जो है uh, खील जो लगा के है उनको जो है बेसिकली जो है मौत हो गई थी उनकी, ठीक है, उनको टांग दिया था और बेसिकली इसी वजह से जो है उनकी डेथ हो गई थी। और उनके जो जिनको वो सिखाते थे उन्हीं के साथ एक थे, उन्होंने ही जो है उनके साथ धोखा कर दिया था थर्टी सिल्वर कॉइन्स के लिए। तो ये जो है आपको ध्यान रखना है कि ईस्टर जो है संडे को सेलिब्रेट करते हैं और गुड फ्राइडे जो है फ्राइडे को सेलिब्रेट किया जाता है। और गुड फ्राइडे जो है एक दुख का त्यौहार होता है, कोई खुशी का त्यौहार नहीं होता। और गुड फ्राइडे जो है दुख का त्यौहार होता है उस दिन जो है क्योंकि जीसस क्राइस्ट की जो है उस दिन मृत्यु हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टैंड अप इंडिया स्कीम जो है ये किस चीज़ से रिलेटेड है, तो ये आपको बताना है। अब जो स्टैंड अप इंडिया स्कीम है ये तीनों से रिलेटेड है। अब बेसिकली दो से रिलेटेड है, एस सी एस टी और वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप। ओबीसी से रिलेटेड ये नहीं है। तो जो एस सी एस टी और वुमेन एंटरप्रेन्योर्स हैं उनके लिए ये स्कीम लाई गई थी। इसको 2016 में जो है लॉन्च किया गया था, तो ये आपको ध्यान रखना है। और बेसिकली जो वुमेन एंटरप्रेन्योर्स हैं और जो एस टी एस सी जो एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको यहाँ पे बढ़ावा देने के लिए स्टैंड अप इंडिया स्कीम को जो है यहाँ पे लाया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है Sankalp e Siddhi, Sankalp e Siddhi village digital connect drive, इसको जो है किस मिनिस्ट्री ने जो है लॉन्च किया हुआ है? तो बेसिकली इसको जो लॉन्च किया हुआ है, जो मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स है उनने लॉन्च किया हुआ है ट्राईफेड। और ट्राईफेड इसको लॉन्च करेगा, जो ट्राईफेड आता है किसके अंडर में? मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स। इनके जो हमारे ट्राइबल अफेयर्स के मिनिस्टर हैं वो हैं अर्जुन मुंडा और इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है Khunti which is in Jharkhand. और फाइनेंस हमारी मिनिस्टर हैं वो हैं निर्मला सीतारमन, इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है कर्नाटका। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है Ramesh Pokhriyal Nishank. So remember this. Ministry of commerce है हमारे पीयूष गोयल और बेसिकली पीयूष गोयल जो है हमारे रेलवे के भी मिनिस्टर हैं। और 71 जो अनरिजर्व्ड ट्रेन है वो जो है कल से यहाँ पे शुरू हो रही है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और एक चीज़ और ध्यान रखना, हाल ही में जो हमारा मिनिस्ट्री ऑफ रोड है उसने एक माइलस्टोन अचीव किया है। एक दिन में 36.4 किलोमीटर की जो है रोड यहाँ पे बनाई जा रही है और ये एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। मतलब कोई भी देश ऐसा नहीं करता कि एक दिन में 36.4 जो है यहाँ पे रोड बनाए। इसको राउंड फिगर 37 भी जो है बोल दिया जाता है, तो कई जगह जो है 37 भी आपको देखने को मिलेगा। तो ये दोनों ही आपको याद रखना है, 36.4 और 37। सो बेसिकली रिमेंबर दिस। और हमारे यहाँ जो रोड बनती हैं दो ऑर्गेनाइजेशन बनाती हैं, एक है एन एच ए आई जिसे हम कहते हैं national highway authority of India, और दूसरा है कौन सा, दूसरा है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। तो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है पहाड़ों पे रोड बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पीएम मोदी ने जो पार्टी वर्कर्स हैं उनको एड्रेस किया है, क्योंकि जो फाउंडेशन डे था बीजेपी का 6 अप्रैल को जो है यहाँ पे जो है ऑब्जर्व किया गया। 6 अप्रैल को जो है स्थापना हुई थी जो बीजेपी है उसकी, भारतीय जनता पार्टी की। तो आपको बताना है किस साल जो है बीजेपी का को जो है फाउंडेड फाउंड किया गया था। तो बेसिकली बीजे को, बीजेपी को जो है 1980 में फाउंड किया गया था। और अगर हम प्रेजेंट की बात करें तो जेपी नड्डा जो है प्रेसिडेंट है, भाजपा के जेपी नड्डा जो है प्रेसिडेंट हैं। और इसको फाउंड किया था अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी, ठीक है। और वैसे श्यामा प्रसाद मुखर्जी भी जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फिगर हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और बेसिकली अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी जो है इन्होंने फाउंड किया था भारतीय जनता पार्टी को। और 1980 में जो है इसकी स्थापना हुई थी और हाल ही में जो है अप्रॉक्स 40 ईयर्स हो चुके हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, मतलब 41 ईयर्स जो है यहाँ पे हो गए हैं इनकी स्थापना के। Shashikala Om Prakash Sehgal passed away at the age of 88। He is associated with. तो शशिकला ओम प्रकाश सहगल का निधन हो गया, ये अठासी उम्र की, अठासी की उम्र में जो है इनकी मृत्यु हो गई। तो ये क्या थी बेसिकली, तो आप समझ गए होंगे ये जो है एक्टर है, तो ये एक्टिंग से जो है एसोसिएटेड थी, एक्टिंग ये करती थी और बहुत सारी जो है सौ से ज़्यादा मूवीज़ में जो है इन्होंने काम किया हुआ है। 2007 में इनको जो है पद्म जो भूष, पद्म जो भूषण है वो भी यहाँ पे दिया गया है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और ये बेसिकली महाराष्ट्र से ही थी, तो इनका जन्म जो है सोलापुर में हुआ था।
So remember this also. Next question है, Radheshyam Khemka pass away, he is president of which important press? तो किस इंपॉर्टेंट प्रेस के जो है ये प्रेसिडेंट रहे हैं राधेश्याम खेमका? तो ये जो गीता प्रेस है उसके ये रहे हैं। गीता प्रेस जो है गोरखपुर में आपको देखने को मिलेगी, Gorakhpur which is in Uttar Pradesh. और गीता प्रेस जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट पब्लिकेशन है और जो अगर आप देखोगे जो सबसे ज़्यादा जो प्रिंटिंग होती है ना, मतलब जो हमारा बेसिकली सबसे ज़्यादा जो बुक्स हैं, सबसे ज़्यादा जो धार्मिक बुक्स होती हैं वो इसी प्रेस में जो है प्रिंट होती हैं और इनकी सप्लाई जो है आपको ऑल ओवर वर्ल्ड देखने को मिलेगी। और बेसिकली जो सनातन धर्म है, मुझे याद नहीं आ रहा था, सनातन जो धर्म है उसको ये जो है यहाँ पे प्रमोट करते हैं। तो इस पे जो है ट्वीट भी आपको देखने को मिलेगी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी थे राधेश्याम खेमका और ये गीता प्रेस जो है ये गोरखपुर में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगी। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश ने 40 सेलिब्रिटी और जो प्रोटेस्ट जो कर रहे हैं मिलिट्री गवर्नमेंट के अगेंस्ट में उनके देश में, उन्होंने जो है उस पर चार्जेस लगा दिए हैं। तो जैसे सेलिब्रिटी जैसे जो सिंगर हैं, ठीक है, उसके बाद जो डांसर्स हैं, उसके बाद जो एक्टर्स हैं, उन पे जो है यहाँ पे बैन लगा दिया, उन पे जो है चार्जेस लगाए हैं, बैन नहीं लगाया। तो ये किया है म्यांमार की सरकार ने। म्यांमार एक बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री है। म्यांमार की जो कैपिटल है वो है नाइपिडाओ और प्रेसिडेंट है Win Myint. So remember this. Bhutan की कैपिटल है थिम्पू और भूटान का जो नेशनल गेम है वो है आर्चरी, ये काफ़ी बार पूछा जाता है। नेपाल की हम बात करें तो नेपाल की जो कैपिटल है वो है काठमांडू और प्राइम मिनिस्टर हैं के पी के पी शर्मा ओली। और एक चीज़ और ध्यान रखना नेपाल के बारे में, नेपाल में एक प्रोजेक्ट बन रहा है अरुण थ्री, जिसमें भारत जो है मदद कर रहा है किसकी, नेपाल की। बांग्लादेश की कैपिटल है ढाका, करेंसी है टाका और प्राइम मिनिस्टर हैं शेख हसीना और शेख मुजीबुर रहमान जो है फादर एंड फाउंडर है बांग्लादेश के, मतलब फादर ऑफ नेशन है। जैसे हमारे यहाँ महात्मा गांधी हैं वैसे ही जो है शेख मुजीबुर रहमान है बांग्लादेश में। और हाल ही में जो है बहुत ही प्रोटेस्ट देखने को मिले हैं बांग्लादेश में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रिंस हमजा बिन हुसैन, इनको जो है हाउस अरेस्ट पे रख दिया गया है, ये किस देश के जो है प्रिंस हैं? तो ये जो प्रिंस हमजा बिन हुसैन है ये बेसिकली जो है जॉर्डन के प्रिंस हैं। जॉर्डन की कैपिटल है अमान। और अगर मैं करेंसी की बात करूँ तो जॉर्डनियन दिनार ये जो है करेंसी है जॉर्डन की। जॉर्डन जो है सीरिया के पास ही वाले एरिया में आपको देखने को मिलेगा। कतरी कैपिटल है दोहा और सऊदी अरेबिया की जो कैपिटल है वो है रियाद और यूएई की कैपिटल है Abu Dhabi. So remember this also.
जीएसटी रेवेन्यू का जो कलेक्शन है, एक नया रिकॉर्ड जो है यहाँ पे इन्होंने हिट किया है। तो कितने रुपए जो है किया है मार्च 2021 में? तो ये है 1.2 लाख थ्री करोड़। तो 1.2 1.23 लाख करोड़ का जो है यहाँ पे आंकड़ा छू लिया है। और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है बेसिकली एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है माइलस्टोन है। जीएसटी का फुल फॉर्म है गुड्स सर्विस टैक्स। 101 अमेंडमेंट जो है किया गया था, ठीक है, भारतीय संविधान में। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस जो है यहाँ पे उसी के अंडर में आता है जीएसटी, आपको पता ही होगा। और अगर मैं बात करूँ तो जीएसटी के बारे में, तो यहाँ पे कितने स्लैब हैं, तो पाँच स्लैब जो है आपको देखने को मिलेंगे। पाँच परसेंट है, फिर बारह परसेंट है, फिर अठारह परसेंट है, ठीक है, फिर अट्ठाईस परसेंट है। तो इस तरीके के जो स्लैब हैं वो आपको देखने को मिलेंगे और पाँच स्लैब जो है आपको देखने को मिलने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जियोलॉजिस्ट डे जो है ये किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? तो जियो-, जियोलॉजिस्ट जो डे है इसको फोर्थ, इसको जो है फिफ्थ ऑफ अप्रैल को जो है ऑब्जर्व किया जाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। बेसिकली फिफ्थ ऑफ अप्रैल नहीं है, ये, अ, जो है फोर्थ ऑफ अप्रैल है। तो फोर्थ ऑफ अप्रैल को जो है इस दिन को ऑब्जर्व किया जाता है। सो रिमेंबर दिस, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है जियोलॉजिस्ट डे। तो ये था एंड इस वीडियो का, और ये थे पाँच अप्रैल के current affairs. मैं आपको बहुत जल्द जो है छः अप्रैल के current affairs में मिलूंगा।